अम आभी पार्टी की नेता अतिशी आज शाम मुख्य मंत्री के पद की शपत लेने वाली है इस खबर पर डीटेल्स के साथ तेजश्री पर दूश्री जुड़ी है तेजश्री बताएं कब शपत ग्रैन होना है और अतिशी के साथ कौन-कौन ये मंत्री शपत ले रहे है अतिशी बतार मुख्य मंत्री आज शाम साड़े चार बजे लगी सेकरिटेरियेट पर शपत लेने वाली है उनके साथ साथ पूरा कैबिनेट भी शपत लेगा जिसमें केलाज गहलोद, गुपाल राय, सौरब भारदवाज, इमरान हुसेन और मुकेश कुमार एहलावत जो पहली बार कैबिनेट में मंत्री के तौर पर शामिल होंगे ये सभी लोग शपत लेने वाले हैं, आपको बता दे कि एहलावत जो है वो दरित समुदाय से आते हैं, हाला कि ये पूरा रास्ता हाला कि छे महीने का ही सफर है, लेकिन ये पूरा जो छे महीने का वक्त है, ये आतिशी के लिए आसान नहीं होगा, बीजेपी के आरोपों क अब भी सामना करना है, LG के साथ हमने देखा कि पूर्व मुक्य मंत्री अर्विन केज़िवाल के किस तरह कि संबद रहे हैं, उसे भी देखना होगा और साथ ही साथ दिल्ली की जनता के साथ वो किस तरह से connect बना पाती है, संबन बना पाती हैं, वो भी देखना होगा, तो एक तरह सरफ जहना आती ही सिट लेने वाली है, आज तो ही दूसरी और अरविन के जिवाल ग्राउंड पर जाकर लोगों से मिलने वाले हैं, सोध उने का उनका प्लान तयार है कि किस तरह से वो जनता के अदालत में खुद को अरेंडर करने वाले हैं, साथ ही साथ उनके साथ मन लेकिन अभी फिलाल इस वक्त सभी की निगाएं साड़े चार बजे की और टिकी हुई हैं कि कब दिल्ली को अपनी तीसरी महिला मुख्य मंत्री के तौर पर आतिशी मिलती हैं चलिए आगे बढ़ते हैं आज जम्मु कश्मीर में प्रचार का सूपर शनेवार है अमिच्शा सहित, मलिका अरजुन खाडगे और उमर अब्दुल्ला ताबर तोड कई रेलिया कर रहे हैं जम्मु कश्मीर चुनाफ प्रचार के लिए अमिच्शा आज पांच जनसभाई कर रहे हैं मंडेर, पूँच, ठानामंडी, राज़ौरी और अखनूर में अमिच्शा कारेकरताओं को संबोधित करेंगे अमिच्शा जम्मु कश्मीर के पांच दिन में ये दूसरा दौरा है जम्मु कश्मीर में दस साल बाद विधानसभा चुनाफ हो रहे हैं 2019 में आर्टिकल 370 हटने के बाद ये पहला विधानसभा चुनाफ है 18 सितंबर को पहले फेस की वोटिंग हो चुकी है अब 25 सितंबर को दूसरे फेस की और 1 अक्टूबर को तीसरे फेस की वोटिंग होगी